तो हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने और एक नया वीडियो लेके आ गया हूँ, जिसमें हम लोग बात करेंगे बीएचयू के स्कूल एंट्रेंस टेस्ट के बारे में, यानी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है उसका स्कूल एंट्रेंस टेस्ट के बारे में, ठीक है। तो आज हम आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हाउ टू अप्लाई ऑनलाइन और उसके क्राइटेरिया क्या है, इसका इसके लिए आपका एज क्या होना चाहिए और ये कौन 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 से क्लास के लिए निकला हुआ है ये फॉर्म, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो इसके लिए क्या करना है आप लोग को, हम हमारे सबसे पहले हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाना है, जो कि है daily result डॉट इन, ठीक है। daily result डॉट इन पे चले जाना है। ये जो सेकंड वाला जो वेबसाइट है daily result डॉट इन्फो, ठीक है, ये daily result डॉट इन्फो, इस पर क्लिक कर लेना है। जब आप इस पर क्लिक करिएगा तो आप लोग के पास कुछ इस तरह का एक पेज खुल जाएगा। पेज के खुलने के बाद जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा, नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आप लोग ये देख सकते हैं बिहार कॉर्नर में, आप लोग देख सकते हैं कि बिहार कॉर्नर में BHU SET CHS admission form है, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग बिहार कॉर्नर BHU SET CHS admission form है। तो आप लोग सिंपली क्या करना है, आप लोग को इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करिएगा इस पर आप लोगों का पेज खुल जाएगा ऐसा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले पहले क्या है, यहाँ पे लास्ट डेट है जो एग्ज़ाम जो फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है वो है 21 तारीख ऑफ मार्च, ठीक है, 21 ऑफ मार्च, मतलब मार्च के 21 तारीख तक आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तो देख लीजिए, आगे आइए। तो यहाँ पे और भी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह आपको दे दिया गया है, जैसे कि एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ, यानी कि जब जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट कब हुआ था, एप्लीकेशन ऑनलाइन जो फॉर्म था वो स्टार्ट कब हुआ था भरना, वो हुआ था 20 तारीख को, दूसरे महीने 20 तारीख को हुआ था, ठीक है। और लास्ट डेट है 20/3/2024 को। पेमेंट है, पेमेंट का लास्ट डेट है वो भी है 20/3/2024। ऑनलाइन करेक्शन, जो ऑनलाइन करेक्शन का डेट है वो 21 से 27 ऑफ मार्च है, ठीक है, 21 से 27 ऑफ मार्च 2024। सेट एडमिट कार्ड जो रिजल्ट रिलीज होगा, जो उसका एडमिट कार्ड रिलीज होगा वो होगा 11 तारीख को अप्रैल में, 11 अप्रैल 2024। और जो इसका एग्जाम डेट होगा वो है आपका 29 अप्रैल से 3 मई तक, ठीक है, 29 अप्रैल से 3 मई तक, ठीक है। और इसमें ई लॉटरी रिजल्ट डेट जो है, इसमें ई लॉटरी रिजल्ट जो है वो आपका होगा 7 तारीख को, ठीक है, 7 तारीख को अप्रैल में ई लॉटरी रिजल्ट।
उसके बाद सेट रिजल्ट डिक्लेरेशन, देखिए जब सेट रिजल्ट डिक्लेरेशन है वो आपको होगा पाँच तारीख को जून में, पाँच तारीख को जून में, ठीक है। अब आगे आते हैं हम लोग एप्लीकेशन फ़ीस इसका क्या है, एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह क्या है। तो आप लोग जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं अपना अपना वो जो कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे अलग अलग एप्लीकेशन फ़ीस है। जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के लिए सेवन फिफ्टी है, एससी एंड एसटी के लिए फाइव हंड्रेड है। ये है थ्रू ई लॉटरी का, ई लॉटरी का ये वाला है। उसके बाद आगे आइए तो थ्रू इंट्रेंस टेस्ट जो है वो है जनरल ओबीसी का, जनरल एंड ओबीसी का ईडब्ल्यूएस का एट हंड्रेड है एंड एससी एसटी का पाँच सौ पचास है, ठीक है। आगे देखते हैं। तो जैसे ही आप लोग यहाँ से स्क्रॉल डाउन करेंगे उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा आप लोग का एज लिमिट, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा आपका एज लिमिट। तो स्कूल एडमिशन जो L K G nursery and class one to six जो है वो एज कैलकुलेटेड एज ऑन इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस, ठीक है। तो इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस के जो एज आया था उसी के हिसाब से होगा और ठीक इसी तरह से नौ क्लास से ग्यारह तक भी इसी ऐसे ही होगा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, ये देख लीजिए आपका एज क्या है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग अपना एज देख लीजिएगा, जिसको जिसको अगर फॉर्म भरना होगा जो क्लास के लिए, तो यहाँ पे पूरा आपका एज का लिस्ट वगैरह आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कौन कौन सा क्लास के लिए कितना एज होना चाहिए एंड क्या आप लोगों को इसमें क्राइटेरिया क्या होना चाहिए और इसमें मतलब मार्क्स आपका कितना ऑब्टेन होना चाहिए। अब आगे आइए, यहाँ पे लिखा गया how to apply for BHU SET online admission test, ठीक है। इसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कुछ कुछ पॉइंट्स दिया गया है जिससे आप लोगों को हेल्प मिल जाएगा तो कैसे अप्लाई करना है। बाकी मैं आपको यहाँ पे एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए और जिस जो जो हमारे चैनल पर नए हैं उसको एक बार सब्सक्राइब कर ले, ठीक है, और बेल आइकन को दबा दे ताकि इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लोग आपके सामने लेकर आए तो आप लोग को पता चल जाए। तो यहाँ पे कुछ आपको लिंक्स वगैरह आ गया है, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन है, download notification for L K G nursery and one to six in English and Hindi and ये है जो download notification for nine to tenth, nine and eleventh for English in Hindi. और भी कुछ लिंक्स वगैरह है जैसे ज्वाइन और व्हाट्सअप एंड टेलीग्राम, ताकि यहाँ पे वहाँ पे भी आपको लिंक वगैरह मिलते रहेगा ताकि आप डायरेक्ट अप्लाई कर सके, आपको इधर उधर भटकना ना पड़े। और हमारा जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है अपना daily result डॉट इन, जिस पर अभी हम लोग कर रहे हैं। तो आइए यहाँ पे देखते हैं जो अप्लाई ऑनलाइन है इस पर क्लिक करके देखते हैं। तो जैसे ही आप लोग अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करिएगा आप लोग के सामने कुछ इस तरह का पेज खुल जाएगा जो कि ऑफिशियल पेज है काशी हिंदू विश्वविद्यालय का, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं, जो ये है इलेवेंथ के लिए, ठीक है, ये है इलेवेंथ के लिए math science bio, math bio arts and commerce का। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वगैरह देख सकते हैं कि क्या क्या है और क्या क्या नहीं है, ठीक है। तो आप लोग को अप्लाई करने से पहले आप लोग के साथ क्या क्या होना चाहिए, तो आप लोग के साथ आपका ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, स्कैन फोटो होना चाहिए आपका, स्कैन फोटो ऑफ कैंडिडेट मतलब आपका स्कैन फोटो होना चाहिए एक, scan signature of parents and guardian, ठीक है, या फिर पेरेंट या फिर तो गार्डियन का जो भी आपको गार्ड करता है उन लोग का स्कैन सिग्नेचर होना चाहिए। आगे आपका credit card, net banking, ATM का डेबिट कार्ड होना चाहिए ताकि उसका पिन ये कर सके। आगे आइए देखते हैं। आगे जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप लोग के पास आएगा एक एप्लीकेशन लॉगिन का एक ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो जो पहले से ही यूजर है, जो पहले से ही है उसका स्टूडेंट, वो यहाँ पे सिग्न इन कर सकता है। और हम लोग न्यू रजिस्ट्रेशन है इसलिए हम लोग क्लिक करेंगे कहाँ पे, न्यू रजिस्ट्रेशन पे, ठीक है। कहाँ पे क्लिक करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन। देखिए आपको दिखा देता हूँ मैं, हम लोग ये वाले ब्लू वाले बटन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है, ब्लू वाले बटन पे क्लिक कर लेंगे। तो ब्लू वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरह से पेज खुल गया, ठीक है, आपका कुछ इस तरह से पेज खुल गया है। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, अपना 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 क्लास एंड अपना डिटेल्स भरना है, ठीक है। जैसे कि मैं मान लीजिए रैंडमली कुछ भर देता हूँ, जैसे कि मेरा क्लास मान लीजिए इलेवेंथ मैथ के लिए, ठीक है, क्लास इलेवेंथ मैथ के लिए मैं यहाँ पे अपना कुछ फर्स्ट नेम डालूंगा, उसके बाद मिडिल नेम डालूंगा, उसके बाद लास्ट नेम डालूंगा, ठीक है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। और मान लीजिए डेट ऑफ और डेट ऑफ बर्थ। जैसे आप डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करेंगे आपके पास कुछ इस तरह का खुल जाएगा, ठीक, इस तरह का आपका कुछ प्रीफेस खुल जाएगा। उसके बाद मैं मान लीजिए को कुछ भी एक रैंडम सा सिलेक्ट कर लेता हूँ, जो कि your age is fifteen year two month and eighteen years. तो यहाँ पे अभी आपका एज भी बता देगा। आप जो भी आप नंबर सिलेक्ट करिएगा, अपना एज सिलेक्ट करिएगा तो आपका एक करेंट एज बता, बता देगा, ताकि आप उसके हिसाब से देख सके कि आप एज क्राइटेरिया के लिए बेस्ट है कि नहीं है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको जेंडर सिलेक्शन का आएगा। जब जेंडर सिलेक्ट करेंगे, आप मेल हो तो मेल और फीमेल हो तो फीमेल, ठीक है। तो आगे आइए, आगे है आपका फादर्स नेम यानी कि पापा का नाम। तो यहाँ पे देखिए नीचे में जैसे कि दे दिया गया है कि don't add any salutation like mister, doctor etcetera before the नाम, यानी कि श्री या डॉक्टर आदि अदर सूचक शब्द नाम के पहले नहीं जोड़ना है, ठीक है। आप लोग को क्या करना है कि डायरेक्ट आपके पापा का नाम लिखना है, डायरेक्ट ऐसे श्री या डॉक्टर नहीं लगाना है। और ठीक उसी तरह के फॉर ठीक उसी तरह से फॉर मदर्स नेम्स ऑल्सो Don't add any salutation like Mrs Mrs and doctor, ठीक है। तो सुश्री, श्रीमती या डॉक्टर इत्यादि नहीं लगाना है। तो आगे आइए देख लेते हैं। आगे आगे हम लोग को आप लोग का जो ईमेल आईडी होगा, जो ईमेल आईडी होगा जिस पे आप लोग बीएचयू आप लोग को इंफॉर्मेशन वगैरह सेंड कर सके वो डालना है, ठीक है। तो आप लोग को एक एक्टिव ईमेल आईडी डालना है जिस पे आप हमेशा रेगुलरली चेक करते रहते हैं कि कॉलेज की तरफ से या स्कूल की तरफ से कुछ इंफॉर्मेशन आया है कि नहीं। आगे देख लीजिए, यहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट करने का है, जो कि ये password length should be eight to twenty, eight letter से ट्वेंटी लेटर तक इसका लेंथ होना चाहिए। It must contain at least one letter, one number and one special character, ठीक है। तो एक लेटर या फिर एक नंबर एंड एक स्पेशल कैरेक्टर, ये तीन चीज़ इसमें होना ही होना चाहिए। आगे जब आएंगे आप तो आपका मोबाइल नंबर है, ठीक है, तो जिसपे आप लोगों को स्कूल की तरफ से कॉल आ सके कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब से या फिर क्या कब से, जिसका जिसका रजिस्ट्रेशन होगा उसको स्कूल की तरफ से कांटेक्ट होगा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक्टिव मोबाइल नंबर डालना है और बस यहाँ पे आप लोग को कैप्चा डाल के सिग्न इन कर लेना है, यहाँ से सिग्न अप कर लेना है, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये वाला वीडियो आप सभी के यूजफुल, आप सभी के लिए यूजफुल होगा। तो आप लोग इस बार इसको शेयर कर दीजिए और जो जो इस पे नए हैं, जो जो इस पे नए हैं, आप लोग इसको चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम लोग हम लोग और भी इसी तरह से इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहेंगे। और जो हमारे YouTube channel, WhatsApp group and Telegram से नहीं जुड़े हैं वो ज्वाइन हो सकते हैं। लिंक पे क्लिक करके आप लोग को प्रीवियस वाले पेज पे लिंक मिला होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, ताकि आप वहां से डायरेक्ट लिंक के थ्रू कुछ भी ऑनलाइन कर सके। वहां पे लिंक वगैरह आते रहता है, एग्ज़ाम वगैरह का या फिर रिजल्ट का, किसी चीज़ का आते रहता है। तो एक बार आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करके बेल बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद।